हिंदी सिनेमा जगत में ऐसी कई अभिनेत्रियां हैं जिन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर अपने इंटरव्यूज में कई बड़े खुलासे किये हैं देखा जाये तो अपनी शादी शुदा जिंदिगी को लेकर अकसर अपने इंटरव्यूज में बातें करती हुई नजर आती है हमारे इस खास प्रोग्रेम में हम आपको बताने जाएंगे आज एक और मशूर अदाकारा के बारे में जो आज तक मा नहीं बन पाई हैं और एक हाथ से ने किस तरह से उनकी जिंदिगी को पूरी तरह बदल दिया हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर चैनल नेक्स्ट नाइन न्यूज और मैं हूँ आपकी होस्ट प्रांशी राठो दरसल जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि हम बात कर रहे हैं आज हिंदी सिनेमा जगत में सतर से असी के दशक में फिल्मों में नेगेटिव किरदार निभाने वाली मशूर अदाकारा बिंदू के बारे में जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में फिल्म इंडस्टी में कदम रखा और जादतर फिल्मों में नेगेटिव किरदार में नज़र आएं बिंदू जिन्होंने अपनी प्रोफेशनल और परसनल लाइफ को लेकर काफी सुर्खियां भी बटोरी हैं चांदकरी के लिए आपको बता दे कि बिंदू ने महस 13 साल की उम्र में ही अपने पिता को खो दिया साथ भाई बेहनों में सबसे बड़ी थी बिंदू और अपने परिवार को संभालती हुई नज़रा एक बड़ी बेहन होने के नाती अपनी जिम्मेदारियों को बिंदू ने बखु भी संभाला लेकिन अपनी परसनल लाइफ में बिंदू ने काफी दुखों का सामना भी किया है इन ही मैसे एक और राज है जो हम आपको अपनी इस रिपोर्ट के जरीए बताने जा रहे हैं सबसे पहले जानकारी के लिए आपको बता दें कि आज है 17 जनवरी 17 जनवरी साल 1951 में ही गुजरात में बिंदू का जन्म हुआ था और आज के समय में बिंदू हो चुकी है पूरे 70 साल की इस खास मौके पर जहां एक और बिंदू के फैंस उन्हें जनम दिन की बधाई देते हुए दिख रहे हैं वहीं दूसरी ही और बिंदू की जिंदगी से जुड़े कई किस्ते भी सामने आ रहे हैं हमारे इस खास रिपोर्ट के जरीए हम आपको बताने जा रहे हैं बिंदू की शादी शुदा जिंदगी के बारे में अपने दोर की मशूर अभीनेत्रियों में से एक इनी जाती हैं बिंदू जिन्होंने फिल्म इंडिस्टी में अब तक कई फिल्मों में काम किया है और अपने नेगेटिव किरदार के चलते काफी सुर्खियों में भी रही है जिहां सतर से असी के दशक में फिल्मों में नेगेटिव किरदार निभाती हुई नजर आती थी बिंदू और फिल्म इंडिस्टी का एक जाना माना नाम है सतर साल की हो चुकी है बिंदू ऐसे मैं आपको बता दें कि आज के समय में अपने पती चमपक लाल जवेरी के साथ आलिशान सिंदिगी बिता रही है लेकिन एक दर्द भरे हाथ से का सामना भी कर चुकी है जानकरी के आपको बता दें कि आज तक बिंदू को मा बनने का सुख नहीं मिल पाया है महें 16 साल की थी बिंदू जब उनकी शादी हुई थी बिजनिसमें चमपक लाल जवेरी के साथ और ये शादी हुई थी लव मैरेज दरसल जानकरी के लिए आपको बता दें कि बिंदू ने अपने इंट्रव्यू में बताया था कि वे तारदेव इस्ते सौनवाला टैरिस में पडोसी हुआ करते थे बिंदू के और हमारे बेच पांस साल का अंतर था मुझे उनसे आसानी से प्यार नहीं हुआ मैंने उन्हें काफी परिशान किया बिंदू के मुताबिक ये भी सामने आया है कि चंपकलाल जवेरी उनसे आउटिंग के लिए कहा करते थे लेकिन बिंदू हमेशा ही मना कर देती थी जी हाँ बिंदू ने बताया था कि मैं उनसे कुछ वक्त मांग कर फिर जवाब नहीं देती थी मैंने कई बार ऐसा किया और जाहिर तोर पर उन्हें गुज़ा आता था लेकिन वे कभी इसे जाहर नहीं करते थे और एक दिन मुझे एहसास हुआ था कि ये सिर्फ अट्रेक्शन नहीं है और बाद में एक वक्त ऐसा भी आया जब बिंदू को उनसे प्यार हो गया और एक वक्त ऐसा आया जब दोनों शादी की बंधन में बन गए जहां एक और एक दूसरे के साथ शादी शुदा जिन्दिगी को बहतरीन तरीके से बिता रहे थे वहीं एक वक्त ऐसा आया जब बिंदू ने दुखों का सामना भी किया साल 1977 से साल 1980 के बीच का दौर बिंदू के लिए काफी दुख भरा रहा जानकर एक लिए आपको बता दें कि बिंदू ने अपने इंट्रव्यू में बताया अपने मिस कैरिस के बारे में बिंदू ने अपने इंट्रव्यू में बताया कि हमने बेबी प्लान किया और प्रेगनेंसी की तीन महीने बाद मैंने काम करना भी बंद कर दिया लेकिन साथवे महीने में मेरा मिस कारईज हो गया और मैं पूरे तरह से तूट गए ये मुकदर की बात है हर इंसान को हर चीज नहीं मिलती मेरे हस्पेंट भी बहुत निराश हुए और इस हादसे के बाद बिंदु कभी मा नहीं बन पाए बिंदू को कभी मा बनने का सुख नहीं मिला बिंदू ने बहुत ही कम उम्र में शादी की लेकिन बिंदू को आज के समय में एक भी बेबी नहीं है जी हाँ उनकी एक भी संतान नहीं है जिन्होंने फिल्म इंडर्स्टी में अपने नेकेटिव किर्दार से हर किसी को इंप्रेस कर दिया और अब तक फिल्म इंडस्टी में कई सुपर हिट और बहत्री इन फिल्म में दी हैं ऐसे में देखा जाए तो बिंदु अब तक मा नहीं बन पाई और ऐसे में देखा जाए तो बिंदु मा बनने के सुख को नहीं देख पाई है बिंदु ने अपने इंट्रिव्यू में ये भी बताया कि किस तरह से उनके पिता उन्हें बेहद प्यार करते थे बिंदु ने बताया था अपने इंट्रेव्यू में कि मा को स्टेस पर पर्फॉर्म करते हुए देख कर उनके मन में भी एक्टरस बनने का खयाल आने लगा था और उनके पिता नानु भाई देशाई उन्हें डॉक्टर बनाना चाहते थे बिंदु के मताबिक साथ ही साथ ये भी सामने आया कि वह साथ बहनों और एक भाई में सबसे बड़ी थी और इसलिए जब उनके पिता बीमार पड़े थे तब उस दोरान परिवार की जिम्मिदारी उन पर आ गई थी बिंदु के पिता जी उनसे कहते थे कि तुम मेरा बेटा हो वहीं मैं 13 साल की उम्र में बिंदु ने अपने पिता को खो दिया और बिंदु ने हर मुश्किल घड़ी का डट कर सामना भी किया साल 1962 में फिल्म इंडस्टी की दुनिया में कदम रखा और फिल्म अनपर से अपने करियर की शुरुआत की लेकिन साथ ही साथ आपको बता दें कि इसमें उन्होंने बतोर चायल्ड आर्टिस्ट काम किया था लेकिन साल 1979 में फिल्म इत्टफाक और फिल्म दो रास्ते से बिंदु को असली पहचान मिली और इसके बाद बिंदु लगातार आगे बढ़ती हुई नजराई सो फ्रेंड्स हमारे इस रिपोर्ट में आपने देखा कि किस तरह से बिंदु ने अपने इंट्रव्यू में बताया कि वह मा बनने का सुख नहीं देख पाई है साल 1977 से साल 1980 के बीच का एक ऐसा दौर था जब वह एक दर्दनाक हासे का शिकार हो गई और आज तक मा नहीं बन पाई है ऐसे में देखा जाए तो बिंदु आज तक इस बात का अफसोस करती है कि वह मा नहीं बन पाई है बिंदु अपने पती चंपक लाल जवेरी के साथ बेहद आलिशान जिंदिगी बिता रही है और अब तक फिल्म इंडस्टी में कई सुपर हिट फिल्में भी दे चुकी है हमारे इस खास प्रोग्रेम में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूज